हेलो फ्रेंड्स, हमने pharmacology के MCQ इसमें 80 तक डिस्कस कर लिए थे, दो पार्ट अपलोड कर दिए थे MCQ के। अब ये हम आगे डिस्कस करते हैं। Question number 81 is one of the drug is used as cardiac depressant. तो इनमें से कौन सी ड्रग है जो कार्डियक डिप्रेसेंट है? तो इनमें से जो ये लिग्नोकेन है ये क्या है? कार्डियक डिप्रेसेंट है। लिग्नोकेन को इसको लीडोकेन भी बोलते हैं और इसको जाइलोकेन भी बोलते हैं इसको। और ये क्या होती है? ये वैसे तो क्या है, ये लोकल एनेस्थेटिक है। क्या है ये? लोकल एनेस्थेटिक। और ये, ये अरिथमिया में भी यूज़ करते हैं इसको, ये एंटी अरिथमिक भी होता है। तो इनमें से कौन सा है जो ये कार्डियक डिप्रेसेंट है? ये है लिग्नोकेन। और इसमें जो सिंकोके, सिंकोकेन है इसको डाइब्यूकेन भी कहते हैं। बोलते क्या बोलते हैं इसको? सिंकोकेन को dibucaine. Next is purgatives are used. Purgatives किस में यूज़ करते हैं? टू इवैक्यूएट बाउल्स। तो इस बाउल को इवैक्यूएट करने के लिए क्या यूज़ करते हैं? परगेटिव्स। नेक्स्ट is ये to expel gas from the stomach, इसके लिए क्या होता है? कार्मिनेटिव्स यूज़ करते हैं। Next excretion of drugs mostly occur through, जो ड्रग्स का एक्सक्रीशन होता है मोस्टली वो किससे होता है? एक्सक्रीशन होता है किडनी के थ्रू होता है। Excretion of drug mostly occur through kidney. और अगर पूछे मेटाबॉलिज्म ऑफ ड्रग वो कहाँ पर होता है? मेटाबॉलिज्म वो कहाँ पर होता है? लीवर में होता है। Next question is dapsone is a, dapsone क्या है? ये एंटी लेप्रोटिक ड्रग है। क्या है डेप्सोन? एंटी लेप्रोटिक ड्रग होती है डेप्सोन। और डेप्सोन को बोलते हैं डाई अमीनो डाई डाईफिनाइल सल्फोन। क्या बोलते हैं? Di amino diphenyl sulphone. और ये जो है डेप्सोन, इसका मैकेनिज्म ये सल्फोनामाइड की तरह ही होता है। इसका मैकेनिज्म जैसे सल्फोनामाइड क्या करती है, वो पापक जो ये फोलेट सिंथेज एंजाइम को इनहिबिट करती है, तो इस ऐसे ही इसका, इसका भी सेम मैकेनिज्म है सल्फोनामाइड की तरह है। डेप्सोन और ये किस में यूज़ करते हैं? लेप्रोसी में यूज़ करते हैं। क्या होती है ये? एंटी लेप्रोटिक ड्रग होती है। और एंटी लेप्रोटिक ड्रग कौन कौन सी है? जैसे डेप्सोन है एक, और एक क्लोफाजिमिन भी है, और रिफाम्पिसिन और इथियोनामाइड, ये दोनों ड्रग किसमें? ट्यूबरकुलोसिस में भी यूज़ करते हैं और इसमें भी यूज़ करते हैं लेप्रोसी में। कौन कौन सी? रिफाम्पिसिन और इथियोनामाइड। और एक है क्लैरिथ्रोमाइसिन और ओफ्लोक्सासिन और माइनोसाइक्लिन, ये तीनों जो है एंटीबायोटिक जो है क्लैरिथ्रोमाइसिन है और ओफ्लोक्सासिन, क्लैरिथ्रोमाइसिन, ओफ्लोक्सासिन और माइनोसाइक्लिन, ये तीनों ये भी किसमें, इसमें लेप्रोसी में यूज़ करते हैं।
Next is D tubocurarine is used as, D tubocurarine क्या होता है? ये स्केलेटल मसल रिलैक्सेंट है। क्या है ये? स्केलेटल मसल रिलैक्सेंट है। और ये क्या होता है? नॉन डिपोलराइजिंग ब्लॉकर होता है। नॉन डिपोलराइजिंग और कम्पिटिटिव क्या होता है? नॉन डिपोलराइजिंग होता है और क्या होता है? ये कम्पिटिटिव ब्लॉकर होता है। नॉन डिपोलराइजिंग होता है और कम्पिटिटिव होता है ये डी ट्यूबोक्यूरारिन। तो ये क्या है? स्केलेटल मसल रिलैक्सेंट है D tubocurarine. Next is warfarin sodium is used as, warfarin क्या होता है? ये एंटीकोएगुलेंट होता है और क्या ये क्या है? एंटीकोएगुलेंट है और ये ओरल एंटीकोएगुलेंट होता है। क्या होता है? ओरल एंटीकोएगुलेंट होता है। और अगर हिपेरिन को देखें तो हिपेरिन क्या होता है? पेरेंटल एंटीकोएगुलेंट होता है। और वॉरफेरिन क्या होता है? ओरल एंटीकोएगुलेंट होता है। Next is stilbestrol belongs to, stilbestrol ये, ये है सिंथेटिक एस्ट्रोजन होता है। क्या होता है? सिंथेटिक एस्ट्रोजन है स्टिलबेस्टिरोल। अगर हम देखें तो जो ये सिंथेटिक एस्ट्रोजन होते हैं ये स्टीरोइडल होते हैं, एक नॉन स्टीरोइडल होते हैं। तो जो स्टिलबेस्टिरोल है ये क्या है? नॉन स्टीरोइडल है। ध्यान रखना ये क्या है? नॉन स्टीरोइडल सिंथेटिक एस्ट्रोजन है। तो जो स्टीरोइडल है जैसे इथी, ये जो है इथिनाइल एस्ट्राडायोल ये है सिंथेट, जो स्टीरोइडल में कौन सा आता है? जो सिंथेटिक एस्ट्रोजन है ये एक तो स्टीरोइडल होते हैं, एक नॉन स्टीरोइडल होता है। स्टीरोइडल में आ जाएगा इथिनाइल एस्ट्राडायोल, मिस्ट्रेनोल, टिबोलोन, ये सब किस में आते हैं? स्टीरोइडल में। और नॉन स्टीरोइडल में एक हमने देख लिया स्टिलबेस्टिरोल है, इसको डाइथाइल स्टिलबेस्टिरोल भी बोलते हैं, हेक्सिस्टेरोल और डाइनिस्ट्रोल, ये सब किस में आते हैं? नॉन स्टीरोइडल सिंथेटिक एस्ट्रोजन। और जो नेचुरल एस्ट्रोजन है वो कौन सा है? Estradiol. Next nystatin is used as an, nystatin क्या होती है? ये एंटी फंगल है, एंटी फंगल है और क्या होती है? पॉलीइन एंटीबायोटिक होती है, पॉलीइन एंटीबायोटिक होती है। इसमें कौन कौन सी आती है? एम्फोटेरिसिन बी, निस्टैटिन, हामाइसिन, नाटामाइसिन, ये सब होते हैं पॉलीइन एंटीबायोटिक होती है। और ये क्या, ये किस में यूज़ करते हैं? इसको फंगल इन्फेक्शन में यूज़ करते हैं, एंटी फंगल होती है। और जो निस्टैटिन है ये किसमें, एक ही क्वेश्चन भी आता है, इसको कैंडिडियासिस में यूज़ करते हैं निस्टैटिन को। Next which of the following is cardiac glycoside, इनमें से कार्डिक ग्लाइकोसाइड कौन सा है? तो ये डिजोक्सिन है। डिजोक्सिन क्या है? कार्डिक ग्लाइकोसाइड है। ये किससे ऑब्टेन होता है? ये डिजिटैलिस जो है उससे ऑब्टेन होता है। तो डिजिटैलिस लनाटा से मिलता है डिजोक्सिन। और अगर डिजिटॉक्सिन देखें तो वो डिजिटैलिस परप्यूरिया से ऑब्टेन होता है। तो ये, ये क्या है? ये कार्डिक ग्लाइकोसाइड है। और इसमें जो ये एमिटिन है, एमिटिन क्या है? ये अमीबिक डिसेंट्री में यूज़ करते हैं। ये आईपीकैक से ऑब्टेन होता है। एमिटिन आईपीकैक है, सिफेलिस आईपीकैक क्यूना रूबियसी उसकी फैमिली होती है, उससे एमिटिन मिलता है। और एट्रोपिन, एट्रोपिन क्या होता है? ये एंटीकोलिनर्जिक है, ये बेलाडोना से मिलता है, एट्रोपा बेलाडोना सोलानेसी फैमिली होती है और उससे क्या मिलता है? एट्रोपिन। क्विनिन क्या होती है? क्विनिन एंटी मलेरियल ड्रग है, मलेरिया में इसको यूज़ करते हैं। सिनकोना अल्कलॉइड से इसका सोर्स क्या होता है सिनकोना, जो सिनकोना क्या होता है, क्विनोलिन एल्कलॉइड होता है। Next aluminium hydroxide is an example of an aluminium hydroxide क्या है, ये एंटासिड होता है। क्या होता है ये, एंटासिड होता है एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड। और इस, इसका ना एक साइड इफेक्ट होता है, क्या होता है, कॉन्स्टिपेशन कोज कराता है aluminium hydroxide. Next is diuretics. Diuretics क्या करते हैं, diuretics increase the outflow of urine, urine के फ्लो आउटफ्लो को बढ़ाते हैं। क्या है, diuretics increase the outflow of urine. Next is example of sympathomimetic drug. कौन सी ड्रग इसमें सिम्पैथोमिमेटिक पूछा है, सिम्पैथेटिक मतलब सिम्पैथोमिमेटिक, तो इसमें से एड्रेनलिन है। एड्रेनलिन क्या है, सिम्पैथोमिमेटिक ड्रग है। एड्रेनलिन क्या होता है, कैटिकोलामाइन में आते हैं एड्रेनलिन, और ये है सिम्पैथोमिमेटिक ड्रग है। और जो एट्रोपिन है ये क्या है, ये एंटीकोलिनर्जिक है। तो इसको अगर हम इसकी इस टाइप से बोले तो क्या इसका नाम होगा, एट्रोपिन का होगा पैरासिम्पैथोलिटिक। क्या बोलेंगे एट्रोपिन को, पैरासिम्पैथोलिटिक। जो जैसे एसिटाइलकोलिन है वो तो हो जाएगा पैरासिम्पैथोमिमेटिक हो जाएगा। एसिटाइलकोलिन है जो कोलिनर्जिक है उनको बोल सकते हैं पैरासिम्पैथोमिमेटिक, और जो एंटीकोलिनर्जिक है उनको बोलेंगे पैरासिम्पैथोलिटिक। ऐसे ही जो एड्रीनर्जिक है इनको बोल देंगे सिम्पैथोमिमेटिक, और जो एंटी एड्रीनर्जिक होंगे उनको हम क्या बोलेंगे, सिम्पैथोलिटिक्स बोलेंगे। नेक्स्ट, तो इसमें जो ये क्विनिन बताया था ये, और रिजर्पिन क्या है, ये रोवोल्फिया से ऑब्टेन होता है। रोवोल्फिया सर्पेंटाइना एपोसाइनेसी फैमिली होती है। रिजर्पिन, रिजर्पाइन जो है ये एंटी हाइपरटेंसिव होता है, ट्रांसक्विलाइजर भी होता है। Next is antidote of heparin का एंटीडोट कौन सा है, इसमें से प्रोटामिन सल्फेट ये होता है, हिपेरिन का एंटीडोट होता है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये एंटीडोट वाला। एंटीडोट पे एक ना एक क्वेश्चन जरूर आता है, किसी का भी पूछे जैसे, तो इसका हिपेरिन का क्या है, प्रोटामिन सल्फेट है। और इंसुलिन का अगर पूछे तो इसका फिजियोलॉजिकल एंटीडोट पूछता है, फिजियोलॉजिकल एंटागोनिस्ट कौन सा होता है, इसका ग्लूकागोन होता है इंसुलिन का। और वॉरफेरिन का अगर एंटीडोट, एंटी एंटागोनिस्ट एंटीडोट जो भी बोले तो वॉरफेरिन का, वॉरफेरिन का क्या हो जाएगा, वॉरफेरिन क्या है, एंटीकोएगुलेंट है, कोएगुलेशन को रोकता है ना वॉरफेरिन, एंटीकोएगुलेंट है। तो इसका क्या होगा, इसको इसका वो होगा विटामिन के। विटामिन के क्या कराता है, कोएगुलेशन कराता है, तो ये इसका वॉरफेरिन का एंटीडोट हो जाएगा। Next is simvastatin is used in, simvastatin जो है इसको एथेरोस्क्लेरोसिस में यूज करेंगे। ये क्या, ये सिम्वास्टेटिन है, ये क्या होते हैं, स्टैटिन्स जो होते हैं ये होते हैं, ये इनको उसमें किसमें, जैसे ये एथेरोस्क्लेरोसिस में इसको यूज़ करते हैं।
ये होती है एंटी हाइपरलिपिडेमिक ड्रग होती है, जो स्टैटिन्स है ना, ये एंटी हाइपरलिपिडेमिक होते हैं। इनमें से कौन कौन से आते हैं, जैसे सिमवास्टेटिन, लोवास्टेटिन, एटोरवास्टेटिन, ये सारे स्टैटिन्स होते हैं। तो ये H M G CoA reductase enzyme को इनिबिट करते हैं। ये क्या होते हैं, H M G CoA reductase inhibitor होते हैं statins. Next is vasodilator that increase coronary blood flow. तो इसका जो क्या करता है, कोरोनरी ब्लड फ्लो को इंक्रीज करता है, तो इसका क्या है ये विरापामिल। इसमें जो ये है प्रोप्रानोलोल, ये है नॉन सेलेक्टिव बीटा ब्लॉकर होता है propranolol. Next is drug used in scabies. Scabies में कौन सी ड्रग यूज़ करते हैं, तो इसमें बेंजाइल बेंजोएट है, इसको हम किसमें, स्कैबीज में यूज़ करते हैं। Next is drug used in jaundice. Jaundice में हम कौन सी ड्रग, इसमें ये लाइव फिफ्टी टू ये आती है, इसको हम इसमें जॉन्डिस में यूज़ करते हैं। ये जो लाइव फिफ्टी टू ये क्या है, ये हिपैटो प्रोटेक्टिव होती है, तो इसको इसमें जॉन्डिस में यूज़ करते हैं। विटामिन बी ट्वेल्व क्या है, साइनोकोबालामिन होता है। विटामिन बी ट्वेल्व को साइनोकोबालामिन भी बोलते हैं। और ये होता है, इसमें कोरिन रिंग होती है with central cobalt atom, cobalt atom उसके बीच में प्रेजेंट होता है कोरिन रिंग के बीच में। और chloramphenicol, chloramphenicol broad spectrum antibiotic होती है। क्या क्लोरमफेनिकोल क्या होती है, ब्रॉड स्पेक्ट्रम एंटीबायोटिक है। टेट्रासाइक्लिन और क्लोरमफेनिकोल ब्रॉड स्पेक्ट्रम एंटीबायोटिक होती है। और इससे ग्रे बेबी सिंड्रोम हो जाता है। इसका साइड इफेक्ट क्या है क्लोरमफेनिकोल का, इससे क्या होता है, ग्रे बेबी सिंड्रोम हो जाती है। Next is ethosuximide is used as an, ethosuximide क्या है, ये एंटी कन्वल्सेंट होती है। इसको किसमें, एपिलेप्सी में यूज़ करते हैं इथोसक्सीमाइड को, और इसको है ना एब्सेंस सीजर में मेनली यूज़ करते हैं। किसमें, एब्सेंस सीजर में इथोसक्सीमाइड को। नेक्स्ट is soul, सोलेप्सोन। सोलेप्सोन ये डेप्सोन की जैसा ना, सोलेप्सोन डेप्सोन की जैसे लग रहा है ना, ये सोलेप्सोन है तो डेप्स, उसमें डेप्सोन में भी, तो ये डेप्सोन की तरह ही होता है। क्या होता है, टेट्रासोडियम सल्फोनेट डेरिवेटिव होता है डेप्सोन का। क्या होता है ये, टेट्रासोडियम सल्फोनेट डेरिवेटिव होता है किसका, डेप्सोन का। क्या है, सोलेप्सोन। और ये किसमें यूज होता है, लेप्रोसी में यूज होता है। Next is famotidine is, famotidine क्या है, फेमोटिडीन, रेंटिडीन, ये सब क्या होते हैं, ये एच टू रिसेप्टर एंटागोनिस्ट होते हैं। और किसमें यूज करते हैं ये, ये एज ए एंटासिड यूज करते हैं इसको। तो फेमोटिडीन क्या है, इज यूज्ड किसमें यूज़ करते हैं इसको, इस पेप्टिक अल्सर के लिए, इनको अल्सर के लिए यूज़ करते हैं। तो ये is used as a antacid, ये कहते हैं एच टू रिसेप्टर को ब्लॉक करते हैं।
Next is drug of choice in status epilepticus by IV is, तो ये क्वेश्चन तो बहुत बार आता है, इसमें डायजेपाम यूज़ करते हैं स्टेटस एपिलेप्टिकस बाय आईवी, तो इसका क्या है, ये डायजेपाम होता है। नेक्स्ट इज फिनोबार्बिटोन होता है drug of choice for epilepsy in pregnancy, तो उसमें फिनोबार्बिटोन का नाम आता है। ये क्या होता है, बार्बिट्यूरेट होते हैं, फिनोबार्बिटोन, ब्यूटोबार्बिटोन, ये पेंटोबार्बिटोन, ये सब, ये सब बार्बिट्यूरेट्स हैं। Next is mycostatin is used as an, जो माइकोस्टैटिन है इस, ये निस्टैटिन का ही नाम है माइकोस्टैटिन, तो इसको किस में यूज़ कर दे, ये एंटी फंगल ड्रग होती है, पॉलीइन एंटीबायोटिक होती है और इसको कैंडिडियासिस में भी यूज़ करते हैं। नेक्स्ट इज वो भी एक टाइप का क्या फंगल इन्फेक्शन है, तो ये क्या एंटी फंगल होती है। Next drug used in the management of hypertension में, उसकी मैनेजमेंट में कौन सा ये मीटोप्रोलोल यूज़ करते हैं। मीटोप्रोलोल क्या है, बीटा वन सेलेक्टिव ब्लॉकर होता है, ये क्या है कार्डियो सेलेक्टिव बीटा ब्लॉकर भी बोलते हैं इसको, और ये क्या है बीटा वन सेलेक्टिव ब्लॉकर है। Next is drug use in treatment of amoebiasis. Amoebiasis की ट्रीटमेंट में कौन सी ड्रग यूज़ करते हैं, तो ये टिनिडाजोल है, इसमें टिनिडाजोल जो है ये मेट्रोनिडाजोल, टिनिडाजोल, ये सब किसमें, ये अमीबियासिस में यूज़ करते हैं। तो इसका क्या आंसर आ जाएगा, टिनिडाजोल। पिलोकार्पिन तो ये सभी को पता है, ये किसमें ग्लूकोमा में यूज, यूज़ करते हैं, एज अ मियोटिक यूज़ होता है ग्लूकोमा में pilocarpine. Next is diazoxide is given, diazoxide जो है is given in hypertension by diazoxide क्या होता है, वैसोडाइलेटर होता है। क्या होता है ये जो एंटी हाइपरटेंसिव ड्रग्स है उसकी क्लासिफिकेशन में ये आती है, जो वैसोडाइलेटर है उनमें से ये क्या होता है, एंड आर्टीरियल वैसोडाइलेटर होता है। डाइजोक्साइड क्या होता है, आर्टीरियल वैसोडाइलेटर होता है, उसमें आर्टीरियल में तीन आते हैं, तो एम डी एच से इसको याद कर सकते हैं, एम डी एच, मिनोक्सिडिल, डाइजोक्साइड और हाइड्रालाजिन, ये तीनों क्या होते हैं, आर्टीरियल वैसोडाइलेटर होते हैं। तो जो डाइजोक्साइड है इसको is given in hypertension by rapid injection, इसको कैसे देते हैं, रैपिड इंजेक्शन देते हैं। Next is pyrazinamide is use in treatment of, जो पायराजिनामाइड है इसको किसमें, ये एक एंटी ट्यूबरकुलर ड्रग है तो इसको ट्यूबरकुलोसिस में यूज़ करते हैं पायराजिनामाइड को। ये क्या first line anti TB drug होती है। फर्स्ट लाइन में जैसे हमने इसकी एक देखी थी कौन कौन सी है, आर आई पी ई एस, तो रिफाम्पिसिन, आइसोनाइजिड, पायराजिनामाइड और इथेम्ब्यूटोल और एक है स्ट्रिप्टोमाइसिन, ये सब क्या होती है, first line anti TB drug होती है। तो उसमें से ये पायराजिनामाइड भी क्या है, first line anti TB drug होती है।
Next is a droperidol is a butyrophenone derivative. क्या है? ब्यूटायरोफिनोन डेरिवेटिव होता है droperidol, that is used as an, तो इसको एडजंक्ट टू एनेस्थीसिया ये यूज, यूज़ करते हैं। क्यों, क्यों यूज़ करते हैं? क्योंकि सेडेटिव होता है ना, इसलिए इसको एनेस्थीसिया के साथ भी यूज़ करते हैं। और ये, अ, क्या है होता है? ब्यूटायरोफिनोन डेरिवेटिव। ब्यूटायरोफिनोन डेरिवेटिव ये किस में आते हैं? ये एंटीसाइकोटिक ड्रग पढ़ते हैं ना हम उन, उसमें, उसमें आता है। ये एक क्लास है ब्यूटायरोफिनोन डेरिवेटिव, तो उसमें ये आता है ड्रोपेरिडोल, हेलोपेरिडोल, ट्राइफ्लूपेरिडोल और पेनफ्लूरो, पेनफ्लूरिडोल, ये सब ब्यूटायरोफिनोन डेरिवेटिव्स हैं और ये एंटीसाइकोटिक हैं। Next is excretion of volatile general anaesthetics occur through, तो इनका जो एक्सक्रीशन होता है इनका लंग्स के थ्रू होता है। कैसे होता है? लंग्स से एक्सक्रीशन होता है जनरल एनेस्थेटिक्स का। नेक्स्ट वो volatile, volatile general anaesthetics. Next is vasopressin is use in treatment of, vasopressin क्या होता है? ये एंटी डाययूरेटिक हार्मोन होता है वैसोप्रेसिन, और इसको हम किस में यूज़ करते हैं? डायबिटीज इंसिपिडस में यूज़ करते हैं वैसोप्रेसिन को। वैसोप्रेसिन कहाँ से ये सिक्रेट होता है? जो पोस्टीरियर पिट्यूटरी होती है उससे दो हार्मोन, जो पिट्यूटरी की जो पोस्टीरियर लोब होती है उससे एक तो ऑक्सीटोसिन और एक वैसोप्रेसिन, दो हार्मोन सिक्रेट होते हैं। तो वैसोप्रेसिन और ऑक्सीटोसिन दोनों ही क्या होते हैं? नोना पेप्टाइड होते हैं। क्या होते हैं? नोना पेप्टाइड होते हैं। कौन कौन से? वैसोप्रेसिन और ऑक्सीटोसिन। और एक ब्रैडिकाइनिन है, ब्रैडिकाइनिन भी क्या है? नोना पेप्टाइड है। तो इसको ए बी ओ ऐसे याद रख सकते हैं हम, ए बी ओ से याद रख सकते हैं। ए बी ओ, ए से एंटीडाययूरेटिक हार्मोन, बी से ब्रैडिकाइनिन, ओ से ऑक्सीटोसिन, ये तीनों के तीनों क्या होते हैं? नोना पेप्टाइड होते हैं। क्या होते हैं? नोना पेप्टाइड होते हैं। Next is cromolyn sodium is administered by inhalation in, इसको ब्रोंकियल अस्थमा में इसमें एडमिनिस्टर करते हैं। कैसे? इनहेलेशन। तो cromolyn sodium is administered by inhalation in bronchial asthma, bronchial asthma में यूज़ करते हैं इसको। Next is drug used in mania by orally, तो मैनिया में तो एक बहुत कॉमन ड्रग आती है लिथियम कार्बोनेट है, इसको यूज़ करते हैं मैनिया में लिथियम कार्बोनेट। और जो क्लोरप्रोमाजीन है, क्लोरप्रोमाजीन क्या है? एंटीसाइकोटिक ड्रग है क्लोरप्रोमाजीन। जैसे ये हेलोपेरिडोल है, हेलोपेरिडोल अभी हमने देखा था क्या है, butyrophenone derivative, haloperidol, droperidol, penfluridol ये और ट्राइफ्लूपेरिडोल, ये सब क्या है? ब्यूटायरोफिनोन डेरिवेटिव्स है। और किसमें ये, इसमें हम यूज़ करते हैं एंटी, ये साइकोसिस में यूज़ करते हैं, एंटीसाइकोटिक होते हैं। ये क्या होते हैं? एंटी डोपामिनर्जिक ड्रग होती है। मतलब साइकोसिस में क्या होता है, डोपामिन का लेवल बढ़ जाता है ना, तो हमें क्या करना होता है, डोपामिन का लेवल कम कराना होता है। तो अब हम डोपामिन का लेवल कम कराएंगे तो क्या होगा, अगर ब्रेन में डोपामिन कम होगा तो उससे पार्किंसोनिज्म हो जाएगी। तो इसलिए जो एंटीसाइकोटिक ड्रग है इनका साइड इफेक्ट क्या होता है, ये पार्किंसोनिज्म करा देती है। क्या करा देती है ये? पार्किंसोनिज्म, क्योंकि ये डोपामिन कम कराएंगे, डोपामिन कम, कम होने से क्या होगा, पार्किंसोनिज्म डिजीज हो जाती है। पार्किंसोनिज्म में क्या होता है, डोपामिन का लेवल ब्रेन में कम हो जाता है।
तो क्लोरप्रोमाजीन क्या होता है, ये ये फिनोथायाजिन डेरिवेटिव होता है, इसके अंदर फिनोथायाजिन न्यूक्लियस होता है, तो क्या होता है फिनोथायाजिन डेरिवेटिव होता है chlorpromazine. Next is anti rheumatic drug is, तो एंटी रूमेटिक ड्रग कौन सी है, एस्प्रिन है। एस्प्रिन एंटी प्लेटलेट एक्शन भी शो करती है। लो डोज में 75 से 150 तक एम जी डोज जो इसकी है उसमें ये एंटी प्लेटलेट एक्शन शो करती है। और इसकी इसमें ये ये जो है ये एंटी रूमेटिक एंटी रूमेटिक भी होती है एस्प्रिन। क्लोरोक्विन क्या है, एंटी मलेरियल होती है chloroquine, four amino quinoline derivative होती है और ड्रग ऑफ चॉइस होती है प्रेगनेंसी में अगर मलेरिया होता है तो उसमें ये क्या होती है, क्लोरोक्विन ड्रग ऑफ चॉइस होती है। Next is nitroglycerin is used in, nitroglycerin जो है इस ग्लिसरॉल ट्राइनाइट्रेट भी बोलते हैं इसको, ये कैसे यूज़ करते हैं, सबलिंगुअली देते हैं इसको, और किसमें, एंजिना पेक्टोरिस में देते हैं इसको। और अगर इसको पूछ ले कैसे, सबलिंगुअली, सबलिंगुअल रूट से। Next is apomorphine is used as a apomorphine जो एज ए एमेटिक यूज करते हैं एपोमोर्फिन। नेक्स्ट इज निकेथमाइड, ये रेस्पिरेटरी स्टिमुलेंट है, मैंने कई बार बता दिया। रेस्पिरेटरी स्टिमुलेंट जो होते हैं एनालेप्टिक्स भी बोलते हैं इनको, क्या बोलते हैं, एनालेप्टिक्स भी बोलते हैं। और इसमें एक डोक्साप्राम का भी एग्जाम्पल आता है, डोक्साप्राम। और अगर इनऑर्गेनिक कंपाउंड देखें तो एरोमेटिक स्पिरिट ऑफ अमोनिया, ये भी क्या होता है, एरोमेटिक स्पिरिट ऑफ अमोनिया भी क्या है, ये रेस्पिरेटरी स्टिमुलेंट है। और इसमें है निकेथमाइड, ये क्या है, respiratory stimulant. Next succinylcholine chloride is a, ये भी क्या होता है, मसल रिलैक्सेंट होता है। अभी हमने पढ़ा था जो किसके बारे में, ट्यूबोक्यूरारिन के बारे में पढ़ा था, वो भी क्या था, मसल रिलैक्सेंट, पर वो क्या है, नॉन डिपोलराइजिंग और कॉम्पिटिटिव था। क्या था, नॉन डिपोलराइजिंग था। और सक्सिनाइल कोलिन क्या है, डिपोलराइजिंग ब्लॉकर होते हैं, क्या डिपोलराइजिंग और नॉन कॉम्पिटिटिव होते हैं। और ट्यूबोक्यूरारिन क्या था, कॉम्पिटिटिव और नॉन डिपोलराइजिंग था। ये क्या होता है, नॉन कॉम्पिटिटिव और डिपोलराइजिंग मसल रिलैक्सेंट है, neuromuscular blocker. Next is hydrogen peroxide is a क्या होती है, एंटीसेप्टिक होती है hydrogen peroxide. Next anaemia is treated with, तो एनीमिया में हम क्या ये फेरस सल्फेट यूज़ करते हैं। फेरस सल्फेट का तो हीमेटिनिक होता है, तो इसको किसमें, एनीमिया में यूज़ करते हैं। हिट्राजिन क्या है, हिट्राजिन जो होती है ड्रग ऑफ चॉइस होती है किसमें, फिलेरियासिस में, किसमें यूज़ करते हैं, फिलेरियासिस में इसको यूज़ करते हैं। डाईथाइल कार्बामाजीन सिट्रेट होता है ये हिट्राजिन डाईथाइल कार्बामाजीन, और इसको फिलेरियासिस में यूज़ करते हैं।
Next is progesterone is a, progesterone क्या है? फीमेल हार्मोन होता है प्रोजेस्टेरोन, और मेल हार्मोन क्या होता है? Testosterone. Next is example of beta receptor blocking agent, तो कौन सा है इसमें से बीटा ब्लॉकर कौन सा है? एटिनोलोल है, ये क्या है? बीटा ब्लॉकर है, और ये होता है बीटा वन सेलेक्टिव ब्लॉकर होता है, कार्डियो सेलेक्टिव भी बोलते हैं, बीटा वन सेलेक्टिव या cardio selective beta blocker atenolol. Lobeline, lobeline किसमें? लोबेलिया में प्रेजेंट होता है, किसमें होता है लोबेलिन? लोबेलिया में। और लोबेलिया क्या होता है? पायरिडिन एल्कलॉइड होता है, तो लोबेलिन क्या है? पायरिडिन एल्कलॉइड होता है lobeline. Next drug use in bronchial asthma, bronchial asthma में हम क्या यूज़ करते हैं? जो बीटा टू एगोनिस्ट होते हैं वो हम ब्रोंकियल अस्थमा, अस्थमा में यूज़ करते हैं। वो क्या कराते हैं? ब्रोंको डायलेशन कराते हैं। बीटा टू एगोनिस्ट इसमें कौन कौन सा आता है? साल्ब्यूटामोल, टर्ब्यूटालिन, साल्मिटिरोल, फॉर्मिटिरोल, बैम्ब्यूटिरोल, ये सब आते हैं इसमें बीटा टू एगोनिस्ट में आते हैं। तो इसका क्या आंसर है? साल्ब्यूटामोल ये यूज़ करते हैं किसमें? ब्रोंकियल अस्थमा में। तो इस वीडियो में इतना ही। अगर आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। Okay, thank you.